हाय VIRGO कन्या राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी रीडिंग लेकर के आए हैं। हम देखना, अ, देखने की कोशिश करेंगे कि आपका लाइफ पर्पस क्या है, आपको अपने लाइफ पर्पस के साथ अलाइनमेंट में आने के लिए क्या करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। VIRGO कन्या राशि, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। पर्पस कन्या राशि। Wheel of Fortune, very nice. Hmm. Nine of Cups, okay. Two of Swords, Two of Coins, Sun, hmm. Ace of Swords, okay, Magician है यहाँ पर। हम्म, okay. Bottom of the deck है Four of Cups. Hmm. My dear VIRGO, कन्या राशि, आपके लिए, आपके लाइफ पर्पस के लिए जो यहाँ पर कार्ड्स आए हैं, the Wheel of Fortune, Nine of Cups, hmm, साथ ही साथ Two of Swords, Two of Coins, Sun, Ace of Swords, Magician. अगर मैं एक नॉर्मल वर्ड में, अम, आप नॉर्मल लैंग्वेज में अगर मैं आपको बताना चाहूँ, यहाँ पर आप लोग ना अपनी लाइफ में, अ, बहुत सारे जंजाल देखे होंगे आप लोगों ने, बहुत सारे साइकिल्स को फेस किया है या कर रहे होंगे आप लोग, ठीक है।
आपको ये बोला जा रहा है, आप इन साइकिल्स को ना एंड करने के लिए ही यहाँ पे आए हैं। न जाने ये कब से चले आ रहे हैं, ये जो कर्मा का साइकिल, कर्मास को क्लियर करना, ठीक है, जो हम बोलते हैं रीबर्थ में हम विश्वास करते हैं ना कि दोबारा से जन्म होना, पुनर्जन्म जिसे हम बोलते हैं, कि कितने कर्मों को लेकर के, कितने जन्म के कर्मों को लेकर के हम चल रहे हैं, उन्हें काट रहे हैं। आपको बोला जा रहा है कि आप वो उसी को ही काटने के लिए हम सभी आए हैं, लेकिन आपके लिए स्पेसिफिकली यहाँ पर जो डायरेक्ट मैसेज आया है व्हील ऑफ फॉर्चून, कि वो जो जंजालों में आप फंसे हुए हो ना, आप उन्हें कट करने के लिए, मतलब फाइनल कट करने के लिए ही यहाँ पर आए हैं। और नाइन ऑफ कप्स की जो यहाँ पर ऊर्जा है ना, वो आपको यही बता रही है कि वो जो अंत उस चीज़ का, इस साइकिल का, ये जो कार्मिक जो अंत है ना, वो आपको अंत में बहुत एक, जिसे कहते हैं ना सरप्राइज वाला, सरप्राइजिंगली हैप्पीनेस वो दे देगा। अचानक से वो आपको ऐसा लगेगा, अरे वाह, मैंने क्या कर दिखाया अपनी लाइफ में, ये बहुत बड़ा एक ट्रॉमा था मेरी लाइफ में जिसे मैंने क्लियर कर दिया। <coughs> इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि बहुत सारे जंजालों में मे भी आप फंसे हुए अपने आप को पा सकते हो इस जीवन में, ठीक है। आपको ऐसा लग सकता है कि सारी तकलीफ़ें, दुख वगैरह सब मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, क्यों? क्योंकि आप ऊपर से प्रॉमिस करके आए हैं कि आप इस इनकारनेशन में, इस लाइफ टाइम में ना इन सभी को क्लियर करेंगे। और जब हम अपने कर्मास को क्लियर कर देते हैं ना, जो पास्ट के जो भी हमारे कर्मास रहे हैं, चलते आ रहे हैं, ऑब्वियस है अगर हम उन्हें क्लियर करेंगे तो हमें वो सफ़र करना पड़ेगा, वो सिचुएशंस आएंगी, लेकिन लक आपके साथ है। आपको मुरझाना नहीं है, आपको डाउन नहीं होना है, आपको सैडनेस में नहीं आना है, वो मेरी लाइफ में क्या चल रहा है। माय डियर, इसे पॉजिटिव एटीट्यूड से लेना है आपको। पॉजिटिव एटीट्यूड क्या कि ये आप अपने कर्मास को क्लियर कर रहे हो। अगर इस समय आप किसी बहुत बड़े साइकिल में फंसे हुए हो ना, या कुछ ऐसा आपकी लाइफ में चल रहा है जिसमें आप बहुत अपने आप को फंसा हुआ फील कर रहे हो, वो चीज़ ना भी आर हो रही है ना पार हो रही है, कहीं ऐसी स्थिति में आप स्टक हो, आप निकलोगे डेफिनेटली, क्योंकि आप आए ही हो ऐसे जंजाल से बाहर निकलने के लिए माय डियर। और आपको यहाँ पर बोला जा रहा है आपकी स्ट्रेंथ पता है क्या है, टू ऑफ स्वॉर्ड्स है, टू ऑफ कॉइन है, आप ना मल्टीटास्कर्स हो और आपको, आपको ना बहुत अच्छे से आता है कि आप मतलब मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन में भी ना आप सही, बिल्कुल करेक्ट, एग्जैक्ट, जिसे कहते हैं ना सही डिसीजन ले लेना, वो आपके अंदर पावर है। लेकिन उसके लिए क्या करने की ज़रूरत है, अपनी लाइफ में बैलेंस लाने की ज़रूरत है और अपने अंदर बैलेंस लाने की ज़रूरत है। इन पर आपको काम करने की ज़रूरत है। जहां आप शांति में आ, देखिए, अगर हम घबराहट में कहें, फ्रस्ट्रेशन में कहें, गुस्से में कहें या फिर ओवर इमोशनल होकर के कहें, अगर हम डिसीजन ले लें तो वो ऑलवेज रॉन्ग ही होता है, या बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल माइंडसेट के साथ ले लें तो वो भी गलत होता है, वो कहीं ना कहीं डिसबैलेंस हो जाता है। तो आपको यहाँ बोला जा रहा है अगर आप अपनी लाइफ में बैलेंस क्रिएट करके चलते हैं, क्योंकि वर्गोस होते ही ऐसे हैं, अगर आप अपनी लाइफ में बैलेंस बना करके चलते हैं हर सिचुएशन में, चाहे वो आपका रिलेशनशिप हो, चाहे वो आपका करियर हो, स्पिरिचुअलिटी हो, हेल्थ हो, अदर एस्पेक्ट्स हो, कोई भी हो, उसके साथ ही साथ internal balance, internal peace create करके अगर आप चलते हैं तो आप में वो क्षमता है कि आप मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन में भी सही डिसीजंस ले सकते हैं। तो उस पावर को बढ़ाने की ज़रूरत है, बैलेंस क्रिएट करने की ज़रूरत है। आपको यही बोला जा रहा है, अपनी लाइफ में बैलेंस को जितना ला सकते हैं लाइए, अपने अंदर और अपने बाहर, अपने खान पान में, अपने रहन सहन में, अपने जो भी आप फिजिकल एक्टिविटीज़ करते हैं, जो भी करते हैं, उन सभी में बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कीजिए। अपनी एनर्जीज में बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कीजिए। आपकी जो यिन और यैन है, आपकी मैस्कुलिन साइड, आपकी फेमिनिन साइड, उसमें बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कीजिए। तो इनमें जितना आप बैलेंस्ड अपनी लाइफ में चलेंगे ना, <coughs> उतने ही आप अपनी लाइफ में बिल्कुल सही डिसीजंस लेते जाएंगे। आपको ये बोला जा रहा है। मैं अगर कहूँ यहाँ पर टू ऑफ स्वॉर्ड्स की ऊर्जा है, तो अग्नि परीक्षा तो समय समय पर आपकी होती ही रहेगी, क्योंकि स्पेसिफिकली ये माँ सीता का ही रूप बना हुआ है, जिसे कहते हैं ना कि अग्नि परीक्षा देना, तो दैट काइंड ऑफ एनर्जी यहाँ पर आ रही है। ऐसी सिचुएशंस तो आपकी लाइफ में बनी ही रहेगी, लेकिन जहाँ आप शांति के साथ उस सिचुएशन को हैंडल कर लेंगे, वहीं आपको बोला जा रहा है आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। लेकिन ये फॉर श्योर है वर्गोस कि आप ना सभी जंजालों से जैसे मुक्त हो रहे हो। आपसे जो बन पड़ता है ना, यहाँ पे मैं सिर्फ ये एक स्पिरिचुअल वे में ही नहीं बोल रही हूँ, उसके लिए जो तिगड़म दुगड़म जो भी लड़ानी पड़े ना, वो सब आप कर सकते हो। आपके अंदर वो एक टैलेंट है, समझ रहे हैं, टैलेंट कह दें, आपके अंदर वो इंटेलिजेंस है, आपके अंदर वो नॉलेज है, वो विजडम है, आप उसे उसे क्रिएट कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पर क्या है, हमारे पास आपके लिए मैजिशियन का कार्ड है, हाईली पॉजिटिव कार्ड जिसे हम बोलते हैं, मैनिफेस्टर, जो कि हेवनली चीज़ों को इस अर्थ इस अर्थ पर मैनिफेस्ट कर सकता है। ऐसा पर्सन जो हायर इंटेलिजेंट है, हाईली इंटेलिजेंट है और उसके पास सभी रिसोर्सेज है और उसे पता है कि मुझे मेरे पास जो रिसोर्सेज हैं उसे कैसे यूटिलाइज करना है अपनी लाइफ में, कैसे यूज़ करना है। तो यही वो टेक्निक्स हैं जिन्हें आप अपनी लाइफ में अप्लाई कर रहे हो। बस आपको यही बोला जा रहा है कि अपने अंदर ना आ, मतलब उस चीज़ को मत आने देना कि मेरी लाइफ में बहुत स्ट्रगल चल रहा है, क्यों चल रहा है। अगर ऐसे क्वेश्चंस आपकी लाइफ में, आपके माइंड में रहे हैं ना कि मेरी लाइफ में इतना क्यों है, इतना कियोस्क क्यों रहता है, ऐसी चीज़ें क्यों रहती हैं, तो माय डियर, क्योंकि आपका जो उद्देश्य है इस जीवन में आने का वो है ही है कि जिन कर्मों से आप अटैच हुए पड़े हो उन्हें डिटैच, उन्हें फिनिश कर दो। डिटैच नहीं कहूँगी, उन्हें फिनिश करने के लिए ही आप आए हो, तभी आपकी लाइफ में भी वो केओस चल रहा है। <coughs> आई एम सॉरी, वीकनेस की बात करें, यहाँ पे सन का कार्ड है। ओवरकम के लिए यहाँ पे एस ऑफ स्वॉर्ड्स और मैजिशियन की ऊर्जा है। किसी भी तरह का डर, किसी भी तरह का फियर आपके लिए सही नहीं है। आपके अंदर ना ये थोड़ा प्रॉब्लम है वर्गोस कि आप किसी चीज, किसी भी चीज़ का डिसीज़न लेने में ना बहुत डिले कर देते हो। मतलब अगर आप कोई एक एग्जैक्ट कोई पाथ को चुनते हो तो उस पर वो एक्शन लेने को ना बहुत डिले कर देते हो, क्योंकि आप में सब्र बहुत है। मैं ये कहूँगी कि सब्र वाले आप लोग बहुत हैं, लेकिन एक सब्र होना बहुत अच्छी बात है, पेशेंस होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो आपका नेगेटिव वे में आ रहा है यहाँ पर विद द सन कार्ड, क्योंकि आप उस पाथ पर लेकर लेकर ना आ, मतलब थोड़ा सा फियर आपको रहता है, डाउटफुल आप रहते हैं उन चीज़ों को लेकर के कि क्या मैं सही कर रहा हूँ, क्या मेरे लिए सही है, अच्छा थोड़ा मुझे रुक जाना चाहिए, कुछ समय निकाल लेना चाहिए, उसके बाद हम एक्शन लेंगे। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक दे रहे देख रहे हैं आप फोर ऑफ कप्स की ऊर्जा। उसके बाद होता ये है आप डिटैच होने लग जाते हैं, आप बोर होने लग जाते हैं, क्योंकि आपने तुरंत एक्शंस नहीं लिए, आपका कॉन्फिडेंस लो हो जाता है। फिर आप खुद को कॉन्फिडेंट फील नहीं करते कि शायद वो सही नहीं था। जो चीज़ होता है ना कि जिस चीज़ को लेकर के आपने एक्शन तुरंत ले लिया, वो ले लिया, अपने अंदर बैलेंस क्रिएट करके। मैं यहाँ ओवर कॉन्फिडेंट होने की बात नहीं कर रही, एग्रेशन में आकर के एक्शन लेने की बात नहीं कर रही, पीसफुली पीसफुली माइंडफुली आपने जो एक्शन लेना है उसे तुरंत लीजिए। वो एक्शन लेने देख रहे हैं आप यहाँ पर <laughs> ये देखिए यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून है, यहाँ पर भी जैसे पीछे जैसे मकड़ी का जाला बना हुआ है ना, जंजाल सा, होप आपको क्लियर नज़र आ रहा हो। और यहाँ पर भी देखेंगे ये एस ऑफ स्वॉर्ड्स, यहाँ पीछे जैसे रस्सियों का जाल बना हुआ है। तो आपको यही बोला जा रहा है कि आपको जो भी करना है ना उसको लेकर के तुरंत एग्जीक्यूशन, एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन लो, एक्शन लो उस चीज़ को लेकर के, डिले मत लाओ, फियर मत लाओ अपने अंदर, अपने आप को ना लो कॉन्फिडेंस में मत लेकर जाओ। आपको यही बोला जा रहा है। किसी भी चीज़ का ज़्यादा होना और किसी भी चीज़ का लो होना, वो दोनों ही ख़राब है। ओवर कॉन्फिडेंट होकर के भी डिसीजंस लेना वो भी बुरा है आपके लिए यहाँ पर, क्योंकि सन कार्ड है यहाँ पर, है ना। ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, ज़्यादा एग्रेशन में नहीं आना है, गुस्से में डिसीजंस नहीं लेने हैं, जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लेने हैं, और ना ही फियर में भी आना है। फियर में भी नहीं आना और बहुत ज़्यादा डिले भी नहीं करना। मैंने बोला ना एक बैलेंस में आकर के आपको वो डिसीज़न लेने की ज़रूरत है और उसको लेकर के एक्शन लेने की भी ज़रूरत है आपको। और आपको यहाँ पे बोला जा रहा है आपके थॉट्स आपकी लाइफ को क्रिएट करते हैं, आपके फ्यूचर को क्रिएट करते हैं। आप ना बहुत बड़े मैनिफेस्टर हैं, मैं कहूँगी मास्टर हैं आप मैनिफेस्ट करने के, कि जो भी चीज़ें आप सोचते हैं ना अपनी लाइफ में बहुत अच्छे से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो आपको अपने थॉट्स पर फोकस करने की ज़रूरत है। आपको बोलना चाह रहा है कि आप आखिर क्रिएट क्या कर रहे हो, क्या आप अपने लाइफ पर्पस से दूर जा रहे हो ऐसे थॉट्स से, या आप लाइफ पर्पस के से अलाइनमेंट में आ रहे हो। इन चीज़ों की बहुत ज़रूरत है क्योंकि पावर आपके अंदर बहुत है, आपको यही बताया जा रहा है। आप अपने मन के थ्रू ही चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हो, आपके अंदर वो पावर है, अपनी पावर को जानने की ज़रूरत है बस। लेकिन जहां आप अपने ऊपर डाउट्स ले आओगे, डिलेज ले आओगे अपने अंदर और चीज़ों से डिटैच होने लग जाओगे, फियर्स को ले आओगे, ठीक है, वहीं फिर चीज़ें नेगेटिव हो जाती हैं आपके लिए। तो आपको यही बोला जा रहा है अपने माइंड के साथ चलने की ज़रूरत है। इसीलिए मैंने आपको बोला कि आपके मन का शांत होना, आपके अंदर पीस होना, और आपके अंदर पीस कब होगा? जब आपके बा, बाहर आउटर वर्ल्ड में, आपके डे टू डे रूटीन में, आपकी लाइफ में बैलेंस आएगा, तभी तो आपके अंदर भी बैलेंस आएगा वो, और वो पीस क्रिएट करेगा। तो उसी की यहाँ पर ज़रूरत है वर्गोस। आपका सोने का समय, आपका जागने का समय, खाने पीने का समय, हेल्दी डाइट लेते हैं या नहीं लेते हैं, कितना अनहेल्दी खाना खाते हैं, कितना हेल्दी फूड खाते हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं या नहीं करते हैं, बॉडी में मूवमेंट्स लेकर आते हैं कि नहीं आते हैं, मतलब हर चीज़ में बैलेंस को लेकर के आना, ये बहुत ज़रूरत है। जब हम बैलेंस्ड होकर के चलते हैं ना, तो हम अपनी लाइफ में बिल्कुल करेक्ट चीज़ों को मैनिफेस्ट करते हैं। और आपके थॉट्स, आपकी थिंकिंग आपको अलाइनमेंट में लेकर आने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है, आपको यही बताया जा रहा है, ठीक है। और मैंने आपके लिए कार्ड एक निकाल के रखा है, आ, वो है stellar gateway activation, infinite potential, manifestation vortex. तो ये हमारे पास यहाँ पे मैजिशियन की भी ऊर्जा है। मैं अभी इसे क्लैरिफाई भी करूँगी आपको, आ, लेकिन इससे पहले मैं थोड़े से और कार्ड्स, एक कार्ड मैं और लेना चाहूँगी। VIRGO कन्या राशि, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। Supreme protection, you are protected. Green तारा माँ है यहाँ पर। You are protected. Cords are being cut. Oh my God. Move beyond limitation, trust. Wow, beautiful, beautiful, beautiful. यहाँ कॉर्ड सी तो जुड़ी हुई है आपकी। Oh, very deep, very deep, Virgos, very deep. और बॉटम ऑफ द डेक है यहाँ पे forgiveness. You are on the path of light, love and forgiveness. Father healing is possible at this time. Oh my God, oh my God. My dear VIRGO, uh, ये जो स्टेलर गेटवे एक्टिवेशन है, ये, uh, स्टेलर गेटवे एक्टिवेशन क्या होता है? जैसे हमारे सेवन चक्रास होते हैं ना, उससे भी आप लगा लीजिए, अ, ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर फीट, बारह से चौबीस फीट ऊपर एक चक्रा होता है, ठीक है, वो होता है स्टेलर गेटवे एक्टिवेशन। वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे को, अ, डिवाइन से कनेक्ट होने में। मतलब वो एक बहुत ही एनर्जेटिक गेटवे है, समझ रहे हैं आप। मतलब बहुत ज़्यादा उसके अंदर वो पोटेंशियल होती है कि वो हमें डिवाइन से कनेक्ट करता है, उसके अंदर बहुत पावर होती है। आपको यही बोला जा रहा है with this, uh, stellar gateway activation और विद दिस मैजिशियन कार्ड कि आपके अंदर ना वो पावर है मैनिफेस्ट करने की, आपके अंदर इन्फानाइट पोटेंशियल है। आप हर चीज़ जो भी अपनी लाइफ में चाहते हैं ना, उन चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप इस इनकारनेशन में, इस लाइफ टाइम में आए ही वो सब करने हैं, पुराने कॉर्ड्स को कट करने, पुराने कर्मास को क्लियर करने और आगे बढ़ने। जो आप अपनी लाइफ में अचीव करना चाहते हैं वो सब अचीव कर पाएँगे। आपके अंदर वो नॉलेज है, वो विजडम है, वो आपके अंदर, अ, मैं कहूँगी, अ, एक पावर है आपके अंदर, वो पोटेंशियल है आपके अंदर। बस उसके साथ आपको कनेक्ट होने की ज़रूरत है। आपको करना क्या है यहाँ पर, आपको ना बहुत डीप, जिसे कहते हैं ना सांस लेनी है, जितनी डीप आप सांस ले सकते हैं, बहुत डीप आपको सांस लेनी है। और जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं ना, आपको ऐसा फील करना है कि आप बहुत लाइट हो रहे हैं और आप ऊपर की तरफ उठ रहे हैं। समझ रहे हैं, आप ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, आप ऊपर की तरफ उठ रहे हैं और आप बिल्कुल जैसे कि स्टार्स के बीच में, गैलेक्सी के बीच में चले गए हैं, ऐसा इमेजिन कीजिए, ऐसी इंटेंशंस डालिए, ऐसा आपको इमेजिन करना है। और जैसे ही आप उस पोजीशन पर आते हैं ना, ऐसा इमेजिन करते हैं, आपको एफर्मेशंस देनी शुरू कर देनी है। I connect with heaven and earth to create heaven on earth. मैं हेवन से कनेक्ट हो रहा हूँ, अर्थ से कनेक्ट हो रहा हूँ, हेवन को इस धरती पर, उस स्वर्ग को इस धरती पर क्रिएट करने के लिए।
आपको इस तरह की ये जो जिसे कहेंगे प्रैक्टिस करने की बहुत ज़रूरत है और जितना आप इस प्रैक्टिस को करेंगे ना, उतना आप अपने लाइफ पर्पस के साथ अलाइनमेंट में आएँगे, उतना आप अपनी लाइफ में सही डिसीजंस को ले ला पाएँगे, उतना ही आपके अंदर वो बैलेंस आ पाएगा, उतना ही आपके फिजिकल रियलिटी में वो बैलेंस आ पाएगा। और आपको यहाँ पर ग्रीन तारा माँ आई हैं, ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज है। आपको बोला जा रहा है आपको ना यहाँ पर, क्योंकि आप इतने इंपॉर्टेंट पर्पस के लिए आए, ये बहुत बड़ी बात है, हम अपने कर्मों को क्लियर कर रहे हैं। आपको बोला जा रहा है सुप्रीम प्रोटेक्शन आपको दी जा रही है, आपको बहुत एक पावरफुल प्रोटेक्शन दी जा रही है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप प्रोटेक्टेड हैं। और जितने भी नेगेटिव कोट्स थे ना वो कट किए जा चुके हैं, आपको यही बोला जा रहा है। और बस आपको अप, मतलब आप अपने आप को ना लिमिट मत करो, डिवाइन पर ट्रस्ट रखो और जो प्रोसेस हो रहा है ना उस पर ट्रस्ट रखो और आगे बढ़ो, अपने आप को पॉजिटिव कर लो। माय डियर, अगर अभी इस समय आप किसी ऐसे साइकिल में स्टक हो ना, मैं आपको यही बोल रही हूँ, अपने ओवर थिंकिंग नहीं करनी है। मैंने फर्स्ट मैसेज आपको यही बोला ना कि आई एम सॉरी, मैंने शायद आपको नहीं दिया था, किसी को दिया था। आपको ओवर थिंक नहीं करना है, आपको ना नेगेटिव नहीं सोचना है, बस अपने ना इस प्रोसेस पर ट्रस्ट कीजिए। आप जैसा सोचोगे ना वैसा ही आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करोगे। आप इतने पावरफुल हो, तो अपनी पोटेंशियल को समझो, उसको गलत डायरेक्शन मत जाने दो। आप क्या सोच रहे हो इस वक्त, जो आपकी लाइफ में जो सिचुएशन चल रही है उसको लेकर के पॉजिटिव एफर्मेशंस देना शुरू कर दो, पॉजिटिव थिंकिंग डालना शुरू कर दो कि मैं सिचुएशन से बाहर आ चुका हूँ, अब मेरी लाइफ में कोई स्टकनेस नहीं है, अब मैं ओपन हो चुका हूँ, मैं जितने भी कार्मिक थे, कार्मिक्स थे उनको कट कर चुका हूँ, उन नेगेटिव कोट्स को कट कर चुका हूँ, अब मैं फ्री हूँ, अब मैं अपनी लाइफ में ब्लेसिंग्स को रिसीव करने के लिए फ्री हूँ, अब मैं अपने लाइफ पर्पस के साथ अलाइनमेंट में आने के लिए ओपन हूँ। और यहाँ पर आपको बोला जा रहा है मास्टर जीसस के साथ फॉरगिवनेस, uh, यहाँ पर फॉरगिवनेस की जरूरत है। You are on the light, you are on the path of light, love and forgiveness. आपको यही बोला जा रहा है ना, आप इसी पाथ पर हैं अब। तो वहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ लोगों को, कुछ लोगों के लिए स्पेसिफिकली फादर फिगर हो सकती है कोई, या उनके खुद के फादर हो सकते हैं, उन्हें आ, आ, उन, अगर उनके साथ उनके रिलेशनशिप खराब थे तो उनकी हीलिंग यहाँ पे पॉसिबल है। यहाँ पर आपको बोला जा रहा है माफ़ करने की ज़रूरत है। यहाँ पे नेगेटिव कोट्स कट हो रही हैं माय डियर, आपको यही बोला जा रहा है, आपको ना प्यार के साथ और वो जो वाइट लाइट जिसे हम डिवाइन लाइट बोलते हैं ना, उसके साथ कनेक्ट होने की ज़रूरत है। आप उसी पाथ पर हैं माय डियर, तो माफ़ कर दीजिए सभी को, क्योंकि हर चीज़ आपकी लाइफ में पर्पसली हो रही है, हर चीज़ का आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ मतलब है, बिना किसी रीज़न के आपकी लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है। तो उस प्रोसेस पर ट्रस्ट कीजिए।
और अपने आप को बिल्कुल लिमिट मत कीजिए, नेगेटिव मत कीजिए और बस आगे बढ़ते रहिए। <laughs> और क्या मैसेज है VIRGO के लिए? Thank you. Clairvoyance, okay, clairvoyance, psychic gifts, trust your inner vision and knowing. There are many ways of seeing with your inner vision. You may physically see pictures on your inner screen, you may sense or you may know. It is time to develop your third eye and trust your intuition. तो ये कुछ लोग यहाँ पे साइकिक गिफ्ट्स हैं आपके पास, हम सभी के पास कुछ ना कुछ गिफ्ट्स हैं, कुछ लोगों के पास स्पेसिफिकली, क्योंकि यहाँ पे क्लारोवियंस का कार्ड है, आप में से कुछ लोगों के पास क्लारोवियंस की एबिलिटी है, आप लोग देख सकते हैं। अभी वो देखना चाहे तो आपको आ, आपके अंदर वो पावर है कि आपको विजन्स नज़र आते हैं, जैसे हमें मैसेजेस मिलते हैं, हमें किसी के किसी के लिए मैसेजेस मिल जाते हैं, कुछ विजन्स नज़र आते हैं या ड्रीम से हमें पता चल जाता है। अभी वो कैसे भी इंटरनल हो सकता है, आउटर हो सकता है, बस आपको यही बोला जा रहा है, जहां आप इस ऊर्जा से कनेक्ट हुए, जहां आपने इन प्रैक्टिसेस को किया और इनसे कनेक्ट हुए आप, वहीं आप अलाइनमेंट में आएंगे, जो आपके गिफ्ट्स हैं वो भी ओपन होंगे। तो ये वक्त है अपने गिफ्ट्स को ओपन करने का और अलाइनमेंट में आने का। यस, तो ये जो प्रैक्टिस मैंने आपको बताई है ना, स्टेलर गेटवे एक्टिवेशन वाली, ये ज़रूर कीजिएगा वर्गोज, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। Wow, very powerful reading Virgos, बहुत ही बहुत ही बेहतरीन रीडिंग थी ये। तो ये वाह, यहाँ पर <laughs> या मैंने देखा ही नहीं, मैंने आपको बोला ना आपके अंदर बहुत विजडम है, हाई प्रीस्ट की भी ऊर्जा है यहाँ पर। और इससे पहले जब मैं शफल करने लगी थी यहाँ पे हाई प्रीस्टिस की भी ऊर्जा है, तो डेफिनेटली बहुत ही एंशिएंट आपके अंदर नॉलेज है। रीबर्थ है यहाँ पर, जिसे कह सकते हैं कि आपका जन्म हुआ है, कितने जन्मों आपने लिए हैं, जन्म यहाँ पे लिए हैं, वो विजडम आपके अंदर है, वो नॉलेज आपके अंदर है, बस उससे कनेक्ट होने की ज़रूरत है। आप जब ये प्रैक्टिस करेंगे ना, आप अपने अंदर बहुत चेंज देखेंगे, अपने अंदर चेंज देखेंगे, अपनी लाइफ में चेंज आते हुए देखेंगे। तो ये वर्गोस, ये थे आपके लिए मैसेजेस। होप आपको इससे गाइडेंस मिली हो, मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.